तो फ्रेंड अब हम लोग आ जाते हैं sum number 8 की और तो 8th sum मैंने पहले से ही solve करके रखा है क्योंकि एकदम ही simple sum है तो यहाँ पर क्या करना है वो मैं इक पर फटा फट आपको समझा देता हूँ in the figure segment AC and BD intersect at point P यह point P पे intersect किये जा रहा है और AP upon CP है और PP upon DP मतलब यह क्या किया होगा है यह sides हमारे equal है यह बता दिया है तो अब देखो समझो यह बात को तो यह दो sides तो हमारे equal है और हम लोग क्या कर सकते हैं triangle P को common बता सकते हैं यहां पर तो जारी सी बात है यह हमारा SAS test से यह जो triangle हम लोगों को ABP और C CDP को similar करने बोला है वो हम लोग proof कर सकते हैं तो पहले given लिख दो क्या लिखे होगे AP upon CP is equal to BP upon DP लिखा फिर ABP is similar to CDP यहां पर क्या हो जाएगा कि triangle ABP is similar to triangle CDP by SAS test तो friends इसी के साथ में हमारा यह sum number 8 complete हो चुका है अब आ जाते हैं हम लोग sum number 9 की तरफ तो यहां पर क्या-क्या बोला गया है उसके तरफ हम लोगों को दहन दोना है तो मैं यहां पर sum number 9 को पढ़ रहा हूं in triangle ABC point D on side BC such that अब देखो हम लोगों को given यहां पर दिया वाया है angle BAC is concurrent to ADC और हम लोगों को proof करना है CA square is equal to CB into CD अब यह दोनों को similar proof करना पड़ेगा यह triangle को तो पहले एक मिनट धेन दो तो CA CA हम लोगों को एक चाहिए यहां पर CA चाहिए फिर क्या चाहिए हम लोगों को CB CB मतलब यह पूरा वाला हो गया हम लोगों को यह side और CD मतलब यह हो गया है त यह ADC हो जाएगा एक angle और दूसरा CA square CA यहां पर भी आता है और ABC में भी आता है और CBC भी हमारा ABC में आता है तो हम लोगों को दो कंसे triangle similar proof करना है वो हम लोगों को समझ गया है मतलब यहीं जोनों triangles को जैसे BAC और ADC को हम लोगों को similar proof करना है तो हम लोग गी बन पहले तो लिग देते हैं गी बन क्या है हम लोगों को दिया हुआ angle BAC is congruent to angle ADC दिया हुआ है और to proof क्या करना है हम लोगों को CA square is equal to CB into CD अब हम लोगों का क्या है in triangle ABC ठीक है ना कुंसे कुंसे triangle लेने हैं हम लोगों को triangle BAC in triangle ABC in triangle BAC and triangle क्या लूँगा मैं ADC ठीक है ना सबसे पहले तो हम लोग given वाला part लिख देंगे BAC is congruent to angle ADC यह क्या है हम लोगों को given है और यह दोनों के दोनों हमारे क्या है concurrent है तो यह given है फिर उसके बाद में हम लोग क्या लेंगे इसमें CC angle के हमारा दोनों में भी common है ठीक है ना तो ABC में भी common है और ABC में भी common angle है तो हम लोग क्या करेंगे यहां पर यहां पर मैं लिखता हूँ BAC है तो क्या लिखना पड़ेगा हम लोग को ACB is congruent to angle क्या लिखेंगे हम लोग ACB और यह क्या हो जाएगा हमारा common angle हो जाएगा दोस्तों यह common angle हम लोगों ने लिख दिया therefore हम लोग ऐसे बोल सकते है न तो BAC is similar to triangle ADC by a test ठीक है न फिर उसके बात में हम लोगों को क्या करना है यहां पर ज़रा समझो तो क्या करेंगे हम लोग अब यह जो था BAC और ADC अब हम लोगों को corresponding sides लिखना है तो BA upon क्या लिखना मैं AD is equal to क्या करना पड़ेगा हम लोगों को AC upon BC फिर उसके बाद में BC upon क्या लिखना पड़ेगा AC यह क्या है हमारा corresponding corresponding sides of similar triangles ठीक है न यह corresponding sides of similar triangle होके अब यहां पर क्या करेंगे हम लोग हम लोगों कौन से वाली की मतलब यहां पर जरूरत है तो CA square तो यह यह आ जाएगा AC square और यह BC into BC आ गया मतलब CB आ गया और यह आ गया तो हम लोग यहां पर अब लिख देते हैं क्या लिखूंगा में AC upon BC यह हम लोगों को is equal to BC upon sorry AC आ जाएगा ठीक है न तो अब इसको हम लोग cross multiply कर लेते हैं तो AC square हो जाएगा यह AC into AC चलो एक और एक step बढ़ा देते हैं तो AC into AC और फिर क्या हो जाएगा यह BC into BC AC into AC कितना हो जाएगा AC square is equal to BC into DC अब यह देखो AC मतलब CA है और BC मतलब CB और DC मतलब CD तो हम लोग ऐसे लिख सकते हैं that is हम लोगों ने प्रूफ कर दिया क्या CA square is equal to CB into CD तो यह हमारा हो क्या क्या है hence proof हम लोगों ने यह sum को complete कर दिया smoothly